हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा साइंस का थर्ड चैप्टर जिसका नाम है diversity in living things and their classification, इसका मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स कराऊंगा, ठीक है। और इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो पहले क्या, फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें फर्स्ट क्या है, plants prepare their own food therefore they are called autotrophs. क्या बोल रहे हैं, ऐसे प्लांट जो अपना खाना खुद बनाते हैं उन्हें हम ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं। ओके, सेकंड क्या है, पिचर प्लांट इज इंसेक्टिवरस। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, जो पिचर प्लांट है, जो पौधा है, ये इंसेक्ट को खाता है, इसके लिए इसे इंसेक्टिवरस बोलते हैं क्योंकि ये कीड़े मकोड़े खाता है। थर्ड क्या है, the flower is an important means of reproduction. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, रिप्रोडक्शन करने के लिए फ्लावर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ओके, अब देखो यहाँ पर फोर्थ में क्या दिया गया आपको, फोर्थ में आपको stem of cactus is fleshy. यहाँ पे आपका आंसर क्या है, कैक्टस। क्या बोल रहे हैं, जो कैक्टस का जो स्टेम रहता है वो फ्लैशी रहता है। फिफ्थ क्या है, climbers like money plant have aerial roots. क्या बोल रहे हैं, क्लाइंबर्स। क्लाइंबर्स मतलब क्या, जो क्लाइंबर्स प्लांट कौन से होते हैं, देखो जो प्लांट नहीं किसी चीज़ का सपोर्ट लेके चढ़ते हैं उसे बोलते हैं। तो क्या बोल, क्या बोले यहाँ पर, climber like money plant have aerial roots. Okay, अब सिक्स क्या है, animals have various organ systems which carry on various functions inside the body. देखो यहाँ पर क्या बोले, एनिमल जो रहते हैं, जानवर जो रहते हैं, उनके कई ऑर्गन सिस्टम रहते हैं, कई उनके जो बॉडी के अंदर कई ऑर्गन सिस्टम रहते हैं जो अलग-अलग फंक्शन उनके बॉडी में करते हैं। ओके, सेवन क्या, earthworm is an invertebrate animal. क्या बोले यहाँ पर, जो अर्थवॉर्म है ये इनवर्टिब्रेट एनिमल है। बारिश के समय आपको अर्थवॉर्म दिखता होगा। तो इनवर्टिब्रेट मतलब क्या होता है, जे ऐसा जीव जिसकी, अ, रीढ़ की हड्डी नहीं होती, बैकबोन नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बोल रहे हैं कि अर्थवॉर्म जो है, क्योंकि इसकी बैकबोन नहीं होती, इसके लिए इसे इनवर्टिब्रेट एनिमल बोलते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू में क्या है यहाँ पर आपको, यहाँ पर हमारा है मैच द पेयर्स। फर्स्ट क्या है, एम्फीबियन। तो एम्फीबियन कौन है, फ्रॉग है। सेकंड क्या, वर्टिब्रेट। वर्टिब्रेट कौन है, मंकी है। देखो एम्फीबियन मतलब ऐसा जीव जो पानी और जमीन दोनों पर सांस ले सकते हैं, तो फ्रॉग। वर्टिब्रेट मतलब क्या, ऐसा जीव जिसकी बैकबोन होती है, रीढ़ की हड्डी होती है, तो मंकी। थर्ड क्या है, विथ स्केल्स, ऐसा जीव जिसके स्केल्स होते हैं शरीर पे, तो क्या है, snakes, uh, sorry, a snake, snake. Fourth क्या है, ट्री। ट्री में क्या आपका है, मैंगो एंड गुलमोहर। फिर जाके आपको फिफ्थ में क्या दिया गया है, श्रब। श्रब में क्या आपका है, ओलियंडर, लेंटेना। सिक्स क्या है, हर्ब। हर्ब में आपका क्या है, फेनुग्रीक एंड पेरिविंकल। सेवेंथ में है क्रीपर। क्रीपर में आपका क्या है, पंपकिन एंड कुकुम्बर। ओके, अब क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर है who is the odd one out. यहाँ पे आपको ऑड वन आउट बताना है। फर्स्ट आपको फंगस, मशरूम, क्रिसेंथेमम, स्पाइरोगायरा। आपका आंसर क्या है, क्रिसेंथेमम। क्यों? Chrysanthemum is a flowering plant, others are not. Okay, तो देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, जो क्रिसेंथेमम है ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, इसमें फ्लावर आते हैं, लेकिन जो दूसरे हैं यहाँ पे जो प्लांट दिए गए इनमें फ्लावर नहीं आते हैं। सेकंड क्या है, मैंगो, बैनियन, पाम, चिकपी। तो यहाँ पर देखो आपका आंसर क्या है यहाँ पर, पाम। क्यों? Palm grows straight without branches, others have branches. क्या बोले, जो ये पाम ट्री है ये स्ट्रेट, एकदम स्ट्रेट, अ, बढ़ता है, इसमें ब्रांचेस नहीं होते। बाकी के जो यहाँ पे हमें ट्री दिए गए, जो पेड़ दिए गए, इनमें ब्रांचेस होते हैं। थर्ड क्या है, ग्रेप, ऑरेंज, लेमन, हिबिस्कस। इसका आंसर क्या है आपका, हिबिस्कस। क्यों? Hibiscus is a flower, others are fruits. क्या बोले, हिबिस्कस जो है ये फ्लावर है, ये एक फूल है, और बाकी जो है वो क्या है, फल है, ठीक है। अब देखो फोर्थ क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या दिया गया है, सनफ्लावर, बैनियन, ज्वार, बाजरा। इसमें आपका आंसर क्या है, बैनियन। क्यों? Banyan is a perennial plant, others are not. क्या बोले, जो बैनियन ट्री है पेरिनियल प्लांट है। पेरिनियल मतलब क्या, ऐसे प्लांट जो सालों साल जीते हैं, बहुत साल जीते हैं, और बो-, बोले जो बाकी है वो पेरिनियल प्लांट नहीं है। फिफ्थ क्या है, गवावा, रेडिश, कैरेट, बीट रूट। आपका आंसर क्या है, गवावा। क्यों guava? Guava is a fruit, others are roots. क्या बोले, ये जो गवावा है ये फ्रूट है, फल है, दूसरे जो है ये रूट है। ओके, सिक्स क्या है, डियर, फिश, मैन, वॉर्म्स। इसमें आपका आंसर क्या है, फिश। क्या है, others are terrestrial animals. Fish क्यों? क्योंकि बाकी सब जमीन पे रहने वाले हैं और जो फिश है वो पानी के अंदर रहने वाली है। या तो आप दूसरा भी लिख सकते हो वॉर्म्स। क्यों? अदर्स आर वर्टिब्रेट एनिमल्स। क्या बोले, आप वॉर्म लिख सकते हो क्योंकि दूसरे वर्टिब्रेट एनिमल है जिन-, जिनकी बैकबोन होती है, वॉर्म की बैकबोन नहीं होती है। ओके, अब क्वेश्चन नंबर फोर में देखो आपको क्या दिया गया है। यहाँ पर आपको बोले what is the difference between, difference between बताना है। पहला क्या है इसमें देखो, पहला आपको है फ्लावरिंग प्लांट्स या नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स। तो आप कैसे लिखोगे, यहाँ पे फ्लावरिंग प्लांट, यहाँ पे नॉन फ्लावरिंग प्लांट। फर्स्ट क्या रहेगा फ्लावरिंग प्लांट में, फ्ला-, फ्लावरिंग प्लांट में आपका फर्स्ट क्या है, फ्लावरिंग प्लांट्स बेयर फ्लावर्स। क्या बोले, जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उनमें फ्लावर्स आते हैं, फूल आते हैं। Non flowering plants do not bear flowers, और नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स में फ्रूट नहीं, अ, सॉरी फ्लावर्स नहीं आते हैं, फूल नहीं आते हैं। सेकंड क्या, flowering plants have roots, stems, leaves etcetera. क्या बोले, फ्लावरिंग प्लांट्स में लीव्स, रूट्स, स्टेम्स ये सब होते हैं, मतलब जड़ें होती हैं, उनकी पत्तियाँ होती हैं, उनकी स्टेम होती है। Non flowering plants may not have roots, stems, leaves etcetera. क्या बोले, जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं उनमें हो सकता है ज-, जड़, स्टेम, पत्तियाँ ये सब नहीं हो। थर्ड क्या है, flowering plants bear fruits with seeds. क्या बोल रहे, जो फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं उनमें जो फल आता है वो कैसे आता है, सीड से आता है। और non flowering plants do not bear fruits with seeds. क्या बोल रहे हैं, कि जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट रहते हैं उनमें जो फ्रूट्स आते हैं उनमें बीज नहीं होते हैं, ठीक है। फोर्थ क्या, flowering plants are more evolved. क्या हो रहा है, जो फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा इवॉल्व रहते हैं, बहुत ज़्यादा विकसित रहते हैं। Non flowering plants are not much evolve. क्या बोल रहे हैं, जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट रहते हैं वो ज़्यादा इवॉल्व नहीं रहते हैं, ज़्यादा विकसित नहीं रहते हैं। अब देखो आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया है, a tree and a shrub. इसका डिफरेंस क्या रहेगा, ट्री और यहाँ पे श्रब। ट्री में क्या लिखोगे, अ ट्री ग्रोज टॉल, मतलब एक जो ट्री रहता है वो बहुत लंबा बढ़ता है, बहुत ऊँचा होता है। A shrub does not grow tall, और जो एक श्रब रहता है वो ज़्यादा लंबा नहीं होता है। A tree is a large in size, जो ट्री है वो साइज में बहुत बड़ा होता है। A shrub is small in size, और एक श्रब साइज में बहुत छोटा होता है। ट्री आर पेरेनियल, क्या बोले, जो ट्री रहता है वो सालों साल, बहुत साल तक जीते हैं, दस साल, बीस साल, तीस साल, बहुत ज़्यादा साल तक। और जो श्रब होता है, श्रब आर एनुअल और बाइनियल, और क्या बोला, जो श्रब रहता है वो या तो एक साल जिएगा या तो दो साल, ठीक है। आ, फिर आपका फोर्थ में क्या है, tree give out branches at some height, example mango, jackfruit, neem. क्या बोले, जो ट्री रहते हैं वो ब्रांचेज उनमें से निकलती है, मतलब उनमें उनमें से शाखा निकलती है, जैसे कि मैंगो हो गया, जैक फ्रूट हो गया, नीम हो गया। Shrub give out branches very close to the ground level, example oleander, lantana. क्या बोल रहे हैं, जो श्रब रहते हैं वो जमीन के पास ही अपनी क्या करते हैं, शाख शाखा निकालते हैं, एग्जाम्पल ओलियंडर, लेंटेना। जो पेड़, जो ये ट्री जो रहते हैं ये ऊंचाई पर जाकर अपनी ये ब्रांचेस निकालते हैं, और श्रब जमीन के पास ही रहते हैं, उनकी ज़्यादा हाइट नहीं बढ़ी रहती तभी वो अपने ब्रांचेस निकालने लगते हैं। ओके, अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है आपको, वर्टिब्रेट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स, इनमें डिफरेंस बताना है। वर्टिब्रेट यहाँ पर, यहाँ पर इनवर्टिब्रेट। तो वर्टिब्रेट में क्या है, vertebrates have a vertebral column in their body. क्या बोले, जो वर्टिब्रेट होते हैं उनके बॉडी में वर्टिब्रल कॉलम होता है, मतलब उनकी रीढ़ की हड्डी होती है। Invertebrates do not have vertebral column in their body. क्या बोले, इनवर्टिब्रेट्स में रीढ़ की हड्डी नहीं होती है। सेकंड क्या, vertebrates have well formed organs. क्या बोले, जो वर्टिब्रेट रहते हैं उनके अंदर अच्छे से ऑर्गन्स रहते हैं। Invertebrates do not have well formed organs, और इनवर्टिब्रेट में जो ऑर्गन्स रहते हैं, जो अंग रहते हैं, वो अच्छे से फॉर्म्ड नहीं रहते हैं। थर्ड क्या है, vertebrates are evolve animals, example fish, snake, birds, frog, man. क्या बोल रहे हैं, जो वर्टिब्रेट्स रहते हैं वो इवॉल्व एनिमल्स रहते हैं, वो अच्छे से विकसित हुए रहते हैं, जैसे कि मछली हो गई, सांप, चिड़िया, मेंढक, इंसान। और invertebrates are primitive animals, example amoeba, snail, insects, earthworms. क्या बोले, जो इनवर्टिब्रेट रहते हैं वो आप बोल सकते हो विकसित नहीं होते, हो पाते हैं अच्छे से। तो उसका एग्जाम्पल क्या, अमोइबा हो गया, स्नेल हो गया, इंसेक्ट, अर्थवॉर्म, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब देखो फिफ्थ में क्या, ट्रू और फॉल्स, सही है गलत आपको बताना है। फर्स्ट क्या, the snail is an aquatic animal. क्या बोले, जो स्नेल होता है वो एक्वेटिक एनिमल मतलब पानी में रहता है, क्या ये फॉल्स है, गलत है, वो जमीन पर रहता है। सेकंड क्या है, amphibians can live in air and in water. क्या बोले, जो एम्फीबियंस होते हैं एनिमल्स, ये पानी और हवा में रहते हैं, गलत, ये फॉल्स है आपका, क्योंकि एम्फीबियंस पानी और जमीन पर रहते हैं। ओके, थर्ड क्या, the function of the brain is well developed in vertebrate animals. क्या बोले, जो ब्रेन का जो फ़ंक्शन रहता है वो अच्छे से डेवलप होता है वर्टिब्रेट एनिमल्स में। तो ये ट्रू है, ये सही है, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? The amoeba is a multi cellular organ animal. क्या बोल रहे हैं? जो अमोइबा होता है वो मल्टी सेलुलर एनिमल है, मतलब उसमें बहुत सारे सेल होते हैं। ये फॉल्स है, हमने पढ़ा था चैप्टर में। अमोइबा है वो सिंगल सेल यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। फिर उसके बाद dodder is a heterotrophic plant. तो क्या ये क्या क्या यहाँ पर बोल रहे हैं? जो डॉडर प्लांट है ये हेटेरोट्रॉफिक प्लांट है, तो ये ट्रू है, ठीक है। सिक्स क्या देखो आपको, method of classification that was given by Carolus Linnaeus is used only in Europe. क्या बोल रहे हैं? Uh, जो method of classification Carolus Linnaeus द्वारा दिया गया था सिर्फ यूरोप में यूज होता है, ये फॉल्स है, ये हर जगह यूज होता है। ओके, अब आगे देखो क्या है, सेवेंथ में आपको क्या है, the herb of fenugreek is perennial. तो ये आंसर क्या आपका फॉल्स है। ओके, तो ये फॉल्स क्यों है? क्योंकि देखो पेरिनियल मतलब क्या, ऐसे आ, आ, पेड़ पौधे जो सालों साल तक जीते हैं, ठीक है। तो लेकिन ये जो फेनुग्रीक है तीन से चार महीने तक आप बोल सकते हो इनकी लाइफ रहती है, ठीक है। अब देखो एट्थ में क्या है, honey bee is an aerial insect. क्या बोले, जो हनी बी है ये एक एरियल इंसेक्ट है, ये ट्रू है। एरियल इंसेक्ट मतलब क्या, जो उड़ते हैं हवा में। ओके, देखो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, write two names of each. हमें दो दो नाम लिखने हैं सबके। पहला क्या है, अ फ्लावरिंग प्लांट, मतलब एक ऐसा प्लांट जिसमें फूल आते हैं, तो क्या है मैंगो हिबिस्कस। सेकंड क्या है, नॉन फ्लावरिंग प्लांट, मतलब ऐसा प्लांट जिसमें फूल नहीं आते हैं, तो क्या है आपका एल्गे, फर्न्स, फिर ट्री, जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं उनके नाम लिखते हैं, तो क्या है वो टीक, नीम। फिर उसके बाद क्या है श्रब, श्रब में क्या आ जाएगा ओलियंडर, लेंटेना। फिर क्या है क्रीपर, क्रीपर में क्या पंपकिन, क्यूकुम्बर। देखो क्रीपर मतलब क्या होता है, ऐसे पौधे जिनको अगर आप सपोर्ट दो वो पकड़ के चढ़ते हैं सपोर्ट को, तो उसमें हमारा पंपकिन क्यूकुम्बर है। आपको देखो सिक्स में क्या है आपको एन एनुअल प्लांट, मतलब ऐसा प्लांट जिसकी लाइफ साइकिल एक साल में कंप्लीट हो जाती है, तो आपका आंसर क्या ज्वार, सनफ्लावर। फिर क्या बाइनियल प्लांट, बाइनियल प्लांट मतलब क्या, ऐसे प्लांट जिनका जिनकी लाइफ स्पेन दो साल में कंप्लीट हो जाती है, तो आपका आंसर क्या देखो कैरेट, बीटरूट। एट्थ क्या है पेरिनियल प्लांट, पेरिनियल प्लांट मतलब क्या, देखो ऐसे प्लांट जो सालों साल तक जीते, कई साल तक, बीस साल तीस साल, तो ऐसे प्लांट कौन से, मैंगो, गुलमोहर, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको क्या है, यहाँ पर आपको बोल रहे हैं write answers to the following. यहाँ पे हमें ये सारे क्वेश्चन के आंसर लिखना है। पहला क्या, what are the parts of the plant. क्या बोले, जो प्लांट होता है उसके अलग अलग पार्ट क्या होते हैं। तो आप देखो यहाँ पर क्या लिखोगे आप आंसर में, roots, stem, leaves, flowers and fruits are the parts of the plant. क्या आप लोग जो रूट होता है, जो जड़ होती है, स्टेम जो होती है, जो पत्तियां होती है, जो फूल होते हैं और जो फल होते हैं, ये सारे हैं एक प्लांट के पार्ट। सेकंड क्या, what are the functions of the root. क्या बोले, एक जो रूट रहता है, जो जड़ रहती है पेड़ की, उसका फंक्शन क्या रहता है। आपका आंसर क्या, फंक्शंस ऑफ द रूट्स. हम यहाँ पे फंक्शन लिखेंगे रूट के, क्या काम होते हैं रूट के। तो आपके आंसर में देखो क्या आएगा, roots hold the soil firmly. यहाँ पे देखो एस ओ I L आएगा, मैं इसको करेक्ट कर देता हूँ। देखो यहाँ पर S O I L soil firmly, क्या है, जो रूट रहती है, जो जड़ें रहती है पेड़ की, वो मिट्टी को अच्छे से पकड़ती है।
Absorption of the water and nutrients from the soil is done by roots. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि ज़मीन में से, मिट्टी में से पानी और न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करना ये रूट का काम होता है, जड़ों का काम होता है। Roots transport the absorbed water and nutrients to the stem. क्या बोले? और जो जड़ें रहती है पेड़ की, क्या करती है, जो वो पानी और जो न्यूट्रिएंट्स मिट्टी से एब्जॉर्ब करते हैं अपने अंदर, उसको स्टेम में भेजते हैं, मतलब प्लांट के बाकी हिस्से में भेजते हैं। फोर्थ क्या, some modified roots store food in them. क्या बोल रहे हैं कि कुछ जो मॉडिफाइड रूट्स रहते हैं, जो विकसित रूट्स रहते हैं, वो अपने अंदर खाना भी स्टोर करते हैं। एग्जाम्पल कैरेट, रेडिश। आपने देखा होगा जो कैरेट है और जो रेडिश है, जो मूली और गाजर जो रहती है, वो कहाँ पर होती है? पेड़ की जो, जो पेड़ पौधे, जो पौधा रहता है उसकी जड़ में होते हैं, ठीक है। फिफ्थ क्या, रूट्स सपोर्ट द प्लांट। और क्या बोले, जो रूट्स रहते हैं, जो पेड़ की जड़ें रहती है, वो पेड़ को सपोर्ट करती हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या आपको, why is it necessary to classify living things. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि living things को क्लासीफाई करना जरूरी क्या क्यों है, ऐसा आपको पूछा है। तो आप आंसर में क्या लिखोगे, there is a vast diversity among the living things present on the earth. क्या बोलोगे आप कि हमारे धरती पर बहुत ज़्यादा मात्रा में जीव हैं। For identifying these living things and also for studying the characteristic of them, we need to classify them properly in a scientific way. क्या बोल रहे हैं? तो उनको आइडेंटिफाई करने के लिए, उनको पहचानने के लिए और उनके बारे में पढ़ने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, उन्हें क्लासीफाई कर देना पड़ता है साइंटिफिक वे से, साइंटिफिक तरीके से, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या दिया गया है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको what are the criteria used to classify living things. क्या बोले, कौन कौन से क्राइटेरिया का यूज किया जाता है living things को क्लासीफाई करने के लिए। तो आपका आंसर क्या है, while classifying living things we have to take into consideration the following criteria. क्या बोले कि living things को, एक जीव को क्लासीफाई करने के लिए हमें इन चीज़ों का आ, लेना पड़ता है। क्या है, structure of the living thing, मतलब वो जो living थिंग है उसका स्ट्रक्चर कैसा है उसकी बॉडी का, डिफरेंट ऑर्गन्स प्रेजेंट और उसके अंदर कौन कौन से ऑर्गन, कौन कौन से अंग है। थर्ड क्या, similarities and difference between them, और उनके बीच में डिफरेंस और सिमिलरिटी कौन सी है जब हम क्लासीफाई करते हैं दो living थिंग के बीच में, ठीक है। अदर कैरेक्टरिस्टिक और दूसरे भी जो कैरेक्टरिस्टिक है, खासियत है, वो भी हमें कंसिडर करना पड़ता है। लास्ट का हैबिटेट, वो कहाँ पर रहते हैं, कौन सी जगह पर रहते हैं, वो, वो भी हम कंसिडर करते हैं क्लासीफाई करते टाइम। ओके, अब क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो क्या है आपको, tell some characteristic of creepers. क्या बोले, जो क्रीपर रहता है, जो प्लांट, मतलब कि जो एक प्लांट ऐसा जो किसी चीज़ का सपोर्ट लेके चढ़ता है, तो उसके कैरेक्टरिस्टिक बचाओ, बताओ, उसकी खासियत बताओ। तो आपका आंसर क्या है, the creepers have very flexible and green stem. क्या बोले, जो क्रीपर्स रहते हैं इनकी बहुत ही ज़्यादा लचीली और हरी स्टेम होती है। It is soft and thus Can not give support to the plant on its own. क्या बोले कि जो क्रीपर जो रहते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा लचीले रहते हैं, इसके लिए ये सपोर्ट नहीं दे पाते हैं प्लांट को खुद से, ठीक है। The creepers therefore take support of the nearby object. क्या बोले, इस कारण क्या होता है, जो क्रीपर प्लांट रहते हैं वो कोई भी आजू बाजू जो उनको सपोर्ट मिलता है उसका हेल्प लेते हैं, उसकी हेल्प लेते हैं बढ़ने के लिए। Creepers have aerial roots, example money plants और spring like tendrils, example cucumber. For such support some creepers spread horizontally on the ground. क्या बोले, क्रीपर्स में एरियल रूट्स रहते हैं, मतलब कि वो ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है, जैसे कि मनी प्लांट्स या तो स्प्रिंग लाइक टेंड्रिल्स उन, उनके रहते हैं, जैसे कि क्यूक्यूम्बर। और ये क्या करते हैं, ये सपोर्ट के लिए कभी-कभी हॉरिजॉन्टली भी ग्राउंड पर क्या होते हैं, फैल जाते हैं, ग्राउंड पे ही ये बढ़ जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स में अभी देखो आपको क्या है, explain the characteristic of herbs with two example. क्या बोले यहाँ पर, हर्ब को आपको एक्सप्लेन करना है इसकी कैरेक्टरिस्टिक को दो एग्जाम्पल के साथ। आप आंसर में क्या लिखोगे, herbs are short plants growing to the height of about one to one point five metres. क्या बोल रहे हैं, हर्ब एक छोटे प्लांट होते हैं जिनकी हाइट एक से डेढ़ मीटर तक बढ़ती है। The stems of the herbs are flexible and green. क्या बोले, और जो हर्ब के जो स्टेम्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल और ग्रीन रहते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा लचीले और हरे भरे रहते हैं। आगे क्या है, they are short, examples of shrubs are fenugreek and peri, periwinkle. क्या बोल रहे हैं, सॉरी यहाँ पर हम थे, दे आर शॉर्ट लिव्ड। क्या बोले, और ये जो आ, हमारे हर्ब्स रहते हैं इनकी लाइफ स्पेन, इनकी ज़िंदगी बहुत कम होती है। They survive for a few months और अ ईयर और टू। क्या बोले, इनकी जो लाइफ स्पेन रहती है, इनका जो जीवन रहता है वो कुछ महीने या तो एक या दो साल रहता है। एग्जाम्पल्स ऑफ हर्ब्स और फेनुग्रीक एंड पेरीविंकल। क्या बोल रहे हैं, एग्जाम्पल उदाहरण जो है हमारे हर्ब्स के वो है फेनुग्रीक और पेरीविंकल, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, on the basis of which criteria will you classify plants and animals. क्या बोले, कौन से क्राइटेरिया के बेस पे आप प्लांट्स और एनिमल को क्लासीफाई करते हो वो आपको बताना है, ठीक है। तो आप आंसर पे क्या लिखोगे, हमारा इसमें देखो दो क्राइटेरिया में हम क्लासीफाई करते हैं। पहला क्या है, क्राइटेरिया फॉर क्लासीफाइंग प्लांट्स। यहाँ पर क्या बोले कि प्लांट्स को क्लासीफाई करने का क्राइटेरिया पहले कैसे हम क्लासीफाई करते हैं, plants are classified according to the following basis. क्या बोले, प्लांट्स को क्लासीफाई करने का ये हमारा ये सब हम क्राइटेरिया लेते हैं। क्या है, हाइट, मतलब उसकी हाइट कितनी है, शेप क्या है, शेप ऑफ स्टेम क्या है, period of life cycle, life cycle क्या है, मतलब कितने टाइम तक जीते हैं, उनका जीवन कितना होता है, whether they are they produce flowers और दे आर नॉन फ्लावर्स, वो फ्लावर प्रोड्यूस करते हैं या नहीं, मतलब फूल उनमें आता है या नहीं, हैबिटेट और वो कैसी जगह रहते हैं। तो इस हिसाब ये सारे चीज़ों को लेकर हम प्लांट को क्लासीफाई करते हैं। फिर क्या है, क्राइटेरिया फॉर क्लासीफाइंग एनिमल्स। हम एनिमल को कैसे क्लासीफाई करते हैं, animals are animals are classified according to the following basis.
तो इसमें देखो आपको फर्स्ट क्या है, सेल स्ट्रक्चर, मतलब कि वो एनिमल जो है, वो जो जीव है उनके अंदर कितने सेल है, वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम और उनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम है या नहीं, मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन और उनका मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन कैसा है, वो अंडे देते हैं या बच्चे देते हैं, और हैबिटेट और वो कैसी जगह पर रहते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट में क्या है आपको, how is the body of animals protected. क्या बोले, ये जो एक एनिमल रहते हैं, जो जानवर रहते हैं, उसकी बॉडी कैसे प्रोटेक्टेड रहती है, कैसे सुरक्षित रहती है। आपका आंसर क्या है, some animals have protective covering on their body. क्या बोले, कुछ एनिमल्स के बॉडी पर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग रहती है, एक कवच जैसा रहता है। Some animals have a layer of scales. क्या बोले, कुछ एनिमल्स के ऊपर स्केल्स रहते हैं। Some some like turtles and tortoise have plates. क्या बोले, कुछ एनिमल, कुछ जानवर जैसे कि टर्टल हो गए और टॉर्टोइज, उनमें प्लेट्स रहते हैं उनके शरीर के ऊपर। Some animals show show behaviour pattern that protects them. क्या बोले, कुछ एनिमल बिहेवियर पैटर्न दिखाते हैं जो उनको प्रोटेक्ट करता है। Some are provided with horns, nails और sharp teeth for protect for protecting themselves against their predators. क्या बोले, कुछ एनिमल्स के पास सींग होती है, नाखून होते हैं, तेज दांत होते हैं, ताकि वो अपने आप को प्रेडेटर से बचा सकें, कोई शिकारी से बचा सके, ठीक है। तो ये अलग अलग तरीके हैं जिससे एनिमल अपनी रक्षा करते हैं, जिससे वो सुरक्षित रहते हैं। अब देखो एट्थ में क्या है, एट्थ में आपको बोला ड्रॉ फिगर, यहाँ पे हमें फिगर ड्रॉ करना है। पहला क्या है देखो, draw the figures of plant to show the parts namely root, stem and leaves in it. क्या बोले, आपको एक ऐसा फिगर ड्रॉ करना है जिसमें आप प्लांट का अलग अलग पार्ट बताओगे, जैसे कि उसका रूट, जो उसकी जड़ है, जो उसकी स्टेम है और जो उसकी पत्तियां हैं। तो देखो यहाँ पे हमने ऐसे दिखाया आपको क्या है, यहाँ यहाँ पे देखो ये एक हमारा प्लांट है छोटा सा। देखो जो ज़मीन के अंदर है इसको हम रूट बोलते हैं, ये ज़मीन के बाहर जो देखो ये है इसको हम स्टेम बोलते हैं, और लीफ हमारी ये पत्तियां हैं। ओके, इस तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया इसके क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है। I hope आपको अच्छे से समझा होगा, आप इसको अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो। तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.